Hello everyone, I welcome you all on this learning platform of teaching goals. उम्मीद है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज की अपनी इस वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे। अगर आप लोग किसी भी टीचिंग एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको jean piaget का संज्ञानात्मक विकास जो है ज़रूर पूछा जाता है, ठीक है। चाहे वो HTET हो, चाहे वो रीट हो, चाहे वो ctet हो, आप किसी भी स्टेट है अगर टेट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपका जो ये वाला सेशन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और एंड में जो है मैं आपके साथ कुछ इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी शेयर करूंगी, आपको ये भी बताऊंगी कि कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखें और उन क्वेश्चंस को भी ज़रूर अटैम्प्ट करें, क्योंकि इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है और आपके जो डाउट्स हैं वो सारे क्लियर होने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। Jean Piaget cognitive development, Jean Piaget का संज्ञानात्मक विकास को हम आज देखेंगे। तो सबसे पहले cognitive development को पढ़ने से पहले हम पहले देख लेते हैं कि भाई जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं, जिन्होंने ये थ्योरी दी है वो है कौन, हमें ये भी पता होना चाहिए, है ना। तो jean piaget जो थे वो कहाँ के साइकोलॉजिस्ट थे? ये स्विट्जरलैंड के साइकोलॉजिस्ट थे, मनोवैज्ञानिक थे, और इनको जनक बोला जाता है किनका? चाइल्ड साइकोलॉजी का जनक इनको बोला जाता है और बाल मनोविज्ञान का जनक इनको बोला जाता है, और जो जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजी है, अनुवांशिक ज्ञान मीमांसा के भी जनक इनको बोला जाता है। ये कुछ फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं जो एज it is उठ के एग्जाम में आ जाते हैं, तो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कॉल्ड चिल्ड्रन लिटिल साइंटिस्ट। ये क्वेश्चन जो है बार बार आया हुआ है कि बच्चों को जो है लिटिल साइंटिस्ट किन्होंने बोला है, तो बच्चों को जो लिटिल साइंटिस्ट बोला वो jean piaget ने बोला है। इन्होंने जो परफॉर्मेंट किया था एक्सपेरिमेंट, वो किस पे किया था? अपने खुद के बच्चों पर इन्होंने परफॉर्म किया था क्या एक्सपेरिमेंट, ठीक है। जिसके बाद, जिसके लिए इन्होंने बाद इनको जो है बाद में क्रिटिसाइज भी किया गया था। तो इन्होंने क्या बताया है, इन्होंने जो बच्चों को बताया वो एक्टिव लर्नर बताया, यानी कि जो बच्चे होते हैं वो सक्रिय रूप से, है ना, निष्क्रिय रूप से, पैसिव नहीं होते यहाँ पे बच्चे, बच्चे यहाँ पे एक्टिव लर्नर होते हैं और अपने जो ज्ञान का निर्माण है वो खुद से करते हैं, ऐसा जो है jean piaget कहते हैं, ठीक है। इन्होंने बिलीव किया है कि जो cognitive development है वो एक स्टेज, सीरीज ऑफ स्टेजेस में होता है, यानी कि अवस्थाओं में होता है। अब जो cognitive development है, संज्ञानात्मक विकास होता है, ये क्या है आखिर? ये जो होता है ये बौद्धिक विकास, हमारा जो मानसिक विकास है वो होता है। जो पर्सन का जो रीजनिंग और जो थिंकिंग स्किल्स होती है ना, रीजनिंग एंड थिंकिंग एबिलिटीज होती है बेसिकली किसी भी इंडिविजुअल की, ठीक है। तो इन्होंने कहा है कि जो cognitive development है, जो संज्ञानात्मक विकास है, वो किन में, अवस्थाओं में होता है। तो इन्होंने जो है कुछ अवस्थाएं दी है इनकी, जो हम बाद में जो है डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thinking of children differ than adult in type, not in quantity और साइज। ये क्वेश्चंस भी बहुत बार पूछा गया है कि जो jean piaget क्या मानते हैं कि जो बच्चे होते हैं ना, जो चिल्ड्रन होते हैं, वो देखो जो दिमाग होता है सबका वो क्वांटिटी में तो सेम ही होता है, लेकिन बच्चों के सोचने का नज़रिया और अडल्ट यानी कि बड़ों के सोचने का नज़रिया क्या होता है, अलग अलग होता है। तो इन्होंने यही बोला कि जो अडल्ट है वो किसमें, टाइप में डिफर करता है, क्वांटिटी और साइज में डिफर नहीं करता। ठीक है, तो आपको यहाँ से ये देख लेना है। अब इन्होंने क्या दी है, किसके लिए जाने जाते हैं, इन्होंने कुछ स्टेजेस दी है। इन्होंने cognitive development की कुछ चार स्टेज दी है और साथ ही साथ इन्होंने जो है मोरल डेवलपमेंट की भी दो स्टेज दी है। ठीक है, तो इन, इनकी ये जो स्टेजेस है आपको याद रखनी है अच्छे से। अब कुछ टर्म्स को देख लेते हैं, कुछ टर्म्स इन्होंने दी थी, उसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, इनकी स्टेजेस को पढ़ेंगे। अब देखिए कुछ टर्म्स दी थी jean piaget ने, तो वो टर्म्स को हम धीरे धीरे जो है एक एक करके देख लेंगे, उसके बाद हम लोग स्टेजेस पर मूव करेंगे। तो जो सबसे पहली जो टर्म्स है वो होती है schema. इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं टीचिंग एग्जाम्स में, तो आपने जो है ये टर्म सारी अच्छे से पढ़नी है। schema का मतलब होता है मानव के दिमाग में जो चीज़ें पहले से स्टोर होती है वह उनका प्रयोग करके किसी विषय के प्रति अपनी धारणा बनाता है, उसे क्या बोलते हैं, schema बोलते हैं। इसको आप सिंपली अगर ऐसे समझेंगे, मान लो एक छोटा सा कोई बच्चा है, है ना, कोई इन्फेंट बेबी है, जीरो से दो साल का कोई छोटा बच्चा है, तो आप उसको अगर कोई खिलौना देंगे या फिर आप उसको कुछ भी देंगे तो वो उसको अपने मुंह में लेने की कोशिश करता है। क्यों करता है? क्योंकि उसको ये पता है, उसको सिर्फ इतना ही पता है कि वो ये कि ये चीज़ है उसको खाने के लिए है और वो मुंह के थ्रू ही उसको क्या खा सकता है। तो ये जो उसका खाना है मुंह के थ्रू, ये क्या है, उसका schema है, है ना। उस, उसने जो अपने मन में एक धारणा बना ली है कि मुझे यहाँ से खाना है और ये चीज़ जो है मैं कुछ भी लूँगा अपने हाथ में वो क्या है, खाने की चीज़ है। एक एग्जाम्पल और ले लेती हूँ। मान लो उसने कोई डॉग देखा है ना, किसी ने उसको बता दिया कि भाई ये क्या है, एक डॉग है, एक कुत्ता है, तो उसको लगेगा कि जिसके चार पैर होते हैं, एक पूंछ होती है, तो वो क्या है, सब जो कोई भी जो शेप देखेगा ऐसा तो वो सबके बारे में क्या सोचेगा कि ये क्या है, डॉग है, है ना। तो ये उसने अपने मन में क्या बना लिया, एक schema बना लिया है। नेक्स्ट को हम देखेंगे adaptation, अनुकूलन क्या होता है। देखो सिचुएशन के अकॉर्डिंग अपने आप को ढालना, कोई भी कंडीशन है, कोई भी सिचुएशन है, कैसा भी एनवायरनमेंट हो, उसके अकॉर्डिंग अगर हम अपने आप को ढाल लेते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, adaptation बोलते हैं। अगर मैं किसी टीचिंग एग्जाम की प्रिपरेशन कर रही हूँ, मान लो मैं केवीएस की प्रिपरेशन कर रही हूँ या मैं डी ट्रिपल एस बी की प्रिपरेशन कर रही हूँ, तो उसके लिए सबसे पहले मैं अपना आपको अपने आप को उसके अकॉर्डिंग ढाल लूँगी कि हाँ मुझे इसके लिए प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो ये क्या है, adaptation है। adaptation में आपको दो टर्म और देखनी है। फर्स्ट है assimilation, इसको आत्मसातकरण भी बोलते हैं assimilation को। Absorbing something into the present schema, जो पहले से बच्चे के दिमाग में चल रहा है उसके ऊपर एक नई इंफॉर्मेशन को ऐड करना, पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ना। जैसे पहले जो था बच्चे को क्या पता था कि जो डॉग उसने देखा, मान लो कोई ब्लैक कलर का उसने डॉग देखा है, उसको पता है कि इसके चार पैर है, एक पूंछ है, तो ये क्या है, डॉग है। मान लो अगर वो नेक्स्ट टाइम कहीं पे घूम रहा है और उसको किस कलर का, कोई ब्राउन कलर का अगर उसको डॉग दिख गया है ना, कोई ब्राउन कलर का, कोई व्हाइट कलर का, कैसा भी उसको डॉग दिख गया, तो वो ये कहेगा तो वो अगर कोई उसको बताएगा कि नहीं ये भी डॉग ही है, है ना, तो उसने क्या किया है कि नहीं सिर्फ ब्लैक कलर का ही डॉग नहीं होता है, एक जो है ब्राउन या फिर वाइट कलर का भी डॉग हो सकता है। तो उसने क्या किया, उसका जो पूर्व ज्ञान था ना उसको नए ज्ञान के साथ उसने क्या कर लिया है, जोड़ लिया है। ये क्या है, assimilation है, ठीक है। accommodation क्या होता है, समायोजन क्या होता है, modifying the previous knowledge with the new absorbing one, यानी कि जो उसने एब्जॉर्ब किया था बाद में उसने जो इन्फॉर्मेशन थी उसके पास उसको क्या कर लिया है, मॉडिफाई कर लिया है। कैसे मॉडिफाई कर लिया है, पहले उसको पता था कि क्या ब्लैक कलर का डॉग उसने देखा था, फिर उसने देखा व्हाइट कलर का डॉग था, अब उसको ये पता चल गया कि हाँ डॉग जो होते हैं कई कलर के भी हो सकते हैं और उनके चार पैर होते हैं और एक पूंछ होती है। मान लो उसने क्या देख लिया, एक हॉर्स देख लिया, है ना, एक घोड़ा देख लिया। अब वो ये क्या कहेगा कि ये भी क्या है, डॉग है। लेकिन कोई अगर इंटेलिजेंट पर्सन उसको अगर कोई बता देता है कि नहीं ये क्या है, हॉर्स है, तो उसके दिमाग में एक कॉन्सेप्ट बैठ जाएगा, वो क्या चीज़ सीख जाएगा कि नहीं चार पैर वाला और एक पूंछ वाला सिर्फ कुत्ता ही नहीं होता, वो कुछ भी हो सकता है, बिल्ली हो सकता है, घोड़ा हो सकता है, टाइगर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो उसने यहाँ पे क्या कर लिया है, इस कॉन्सेप्ट को भी बना लिया है कि नहीं चार पैर वाला सिर्फ एक ही चीज़ नहीं होता है, अदर चीज़ें भी हो सकती है। तो उसने क्या कर लिया है, पूर्व ज्ञान में चेंज करके वातावरण में उसने तालमेल बिठा लिया है, ठीक है। तो उसने यहाँ से assimilation भी उसका हो गया है और उसने क्या कर लिया है, accommodation भी अच्छे से कर लिया है। नेक्स्ट टाइम को अगर मैं देखूँ तो यहाँ पे बात आती है इक्विलिब्रियम की, जिसको हम संतुलन बोलते हैं। इक्विलिब्रियम कुछ नहीं होता है, अगर बच्चा assimilation और accommodation को अच्छे से बैलेंस करना सीख जाता है, यानी कि जो चाइल्ड का schema है वो सक्सेसफुली डील कर लेता है, किसके साथ, जो इन्फॉर्मेशन उसको assimilation के थ्रू मिली है, जो आत्मसातकरण के थ्रू उसको इन्फॉर्मेशन मिली है, उसको सक्सेसफुली अगर बच्चा डील कर लेता है, अगर वो अच्छे से ये सक्सेसफुली सीख जाता है कि जो चार पैर वाला होता है वो कुछ भी हो सकता है, घोड़ा भी हो सकता है, बिल्ली भी हो सकता है, कुत्ता भी हो सकता है, तो वो क्या हो जाएगा, इक्विलिब्रियम हो जाएगा। और अगर बच्चा उसको सक्सेसफुली डील नहीं कर पाता है तो फिर क्या हो जाएगा, डिसइक्विलिब्रियम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये सब समझ में आया कि इक्विलिब्रियम क्या होता है। assimilation और accommodation के बीच में जो बैलेंस होता है वही आपका इक्विलिब्रियम होता है, और अगर ये बैलेंस बच्चा नहीं कर पाया तो क्या हो जाएगा, डिसइक्विलिब्रियम हो जाएगा, ठीक है। अभी देख लेते हैं कुछ स्टेजेस को। स्टेजेस की अगर मैं बात करूँ तो jean piaget ने जो है cognitive development यानी कि संज्ञानात्मक विकास के चार स्टेज दिए हैं, जिसमें जो हमारा फर्स्ट स्टेज है वो है आपका sensorimotorstage, जिसको हम संवेदी पेशीय अवस्था भी इसको बोलते हैं, और ये ज़ीरो से टू इयर्स का होता है, ठीक है। इसमें जो बच्चा क्या करता है, देखो बच्चा आप सभी को पता है ज़ीरो से टू इयर्स का बच्चा बहुत छोटा होता है, है ना। तो वो किस पे एक्टिविटीज़ करता है, वो सेंस बेस्ड एक्टिविटीज़ करता है, यानी कि वो अपनी इंद्रियों से काम लेता है। अगर उसको कुछ खाने का चाहिए होगा तो वो ऐसे मांग के नहीं, बल्कि वो क्या अपने सेंस से, यानी कि वो रो करके मांग लेगा, है ना। वो बेसिकली किस पे जो भी उसके पेरेंट्स है वो कुछ भी एक्टिविटीज़ करेंगे तो वो क्या करता है, उनको इमिटेट करने की कोशिश करता है, उनको अनुकरण करने की कोशिश करता है। जैसे भी जो है कोई भी उसके सामने पेश आएगा वो उसी तरह से व्यवहार करने की कोशिश करता है। यहाँ पे जो है ऑब्जेक्ट परमानेंस आ जाता है, वस्तु स्थायित्व आ जाता है। इसका मतलब ये होता है कि अगर आप बच्चे के सामने कोई चीज़ लाएंगे तो वो उसके लिए तभी तक ही एग्जिस्ट करती है जब तक वो उसके सामने हो। जैसे ही आप उस चीज़ को वहाँ से हटा लेंगे उसके लिए वो एग्जिस्ट नहीं करता। तो ये क्या है आपका ऑब्जेक्ट परमानेंस है। लेकिन जो ऑब्जेक्ट परमानेंस है वो आना शुरू हो जाता है। कब आना शुरू हो जाता है? At the end of two year. जैसे जैसे आपकी ये स्टेज खत्म होती जाती है वैसे वैसे ऑब्जेक्ट परमानेंस जो है बच्चे में डेवलप होना शुरू हो जाता है। जब आप बच्चे के सामने से कोई चीज़ हटा लेंगे तो वो देखने की कोशिश करता है, पता लगाने की कोशिश करता है कि वो चीज़ उसने छुपाई है या फिर कहीं और चली गई है। ठीक है, तो ऑब्जेक्ट परमानेंस वाले ऑब्जेक्ट परमानेंस का जो क्वेश्चन है ये बहुत बार आता है एग्जाम में कि किस किस जो है स्टेज से ये बिलोंग करता है। तो ऑब्जेक्ट परमानेंस आपका सेंसरीमोटरstage से, यानी कि जो पेशीय संवेदी पेशीय की जो अवस्था उससे बिलोंग करता है। ठीक है, नेक्स्ट आपकी स्टेज है प्री ऑपरेशनल स्टेज है। तो ये आपकी होती है टू से और सिक्स ईयर्स के जो बीच में होते हैं बच्चे, उनकी ये स्टेज होती है। इसको हम पूर्व सक्रियात्मक अवस्था भी बोलते हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है, इस चाइल्ड मोनोलोग यानी कि जो बच्चा है वो क्या करता है, खुद से बात करता है ना। आपने देखे होंगे ना, छोटे बच्चे होते हैं वो जो आपस में अपने आप में ही क्या बड़बड़ाते रहते हैं ना, खुद से ही बातें करते रहते हैं, तो वो क्या होता है, चाइल्ड मोनोलोग होता है। एनिमिज्म का मतलब होता है जीववाद, मतलब कि इसमें बच्चे को ये लगता है कि जो टॉयज हो, जो नेचर होता है वो अलाइव होता है। इसमें बच्चा सोचता है कि टॉयज जो होते हैं ना, उसके जो खिलौने होते हैं वो क्या होते हैं, उनमें फीलिंग्स होती है। ठीक है, ऐसे उसको लगता है। आपने देखा होगा कि कई बार जो छोटे बच्चे होते हैं तो वो अपने जो है टॉयज़ है, जैसे मान लो अगर मदर उनको खाना खिलाने की कोशिश करे तो वो सबसे पहले क्या बोलते हैं कि एक बाइट जो है मेरे टॉय को भी दो, है ना, तो पहले उसको देना पड़ता है तब जाकर बच्चा खाता है। तो बच्चे को लगता है कि उसके अंदर क्या है, फीलिंग्स है, भावनाएं हैं। ठीक है, लैंग्वेज डेवलपमेंट यहाँ पे बच्चे का शुरू हो जाता है, बच्चे की जो भाषा है वो फ्लुएंटली जो है डेवलप होना शुरू कर जाती है। ईगोसेंट्रिज्म की अगर मैं बात करूँ तो इसको अहम केंद्रित बोलते हैं। इसका मतलब ये होता है कि बच्चा जो होता है बिल्कुल सेल्फ सेंटर्ड होता है, बच्चा किसी के साथ अपनी चीज़ें जो है शेयर करने की कोशिश नहीं करता। इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ। मान लो अगर बच्चे के जो पेरेंट्स अगर किसी दूसरे बच्चे को गोद में ले ले तो उससे उसको क्या जेलेसी फील होने लगती है ना, तो वो या तो रो करके या कैसे भी करके उसको जो है दूसरे बच्चे को अपने पेरेंट्स की गोदी से क्या कर देगा, उतार देगा। तो ये क्या है, ये क्या है, ईगोसेंट्रिज्म है कि मतलब उसको लगता है कि जो बच्चे को लगता है कि वो जो कर रहा है ना वही सही है, बाकी सब कुछ क्या है, गलत है। ठीक है, सिंबॉलिक थॉट यहाँ पे शुरू होना होना शुरू हो जाते हैं, बच्चा जो है सिंबल्स को आराम से पहचानना शुरू कर देता है। सेंट्रेशन यानी कि जो केंद्रीकरण है, सेंट्रेशन का मतलब होता है बच्चा जो है एक टाइम पे एक ही चीज़ पर फोकस कर पाता है, है ना। ऐसा नहीं है कि ज़्यादा चीज़ों पर वो फोकस कर पाता है, एक टाइम पे वो एक ही चीज़ पर क्या कर पाता है, फोकस कर पाता है। इरिवर्सिबिलिटी यानी कि एप्पल टावी यहाँ पे होती है। इरिवर्सिबिलिटी का मतलब होता है जैसे मान लो बच्चे ने, बच्चे को जो है फाइव प्लस थ्री क्या आता है, एट, ये उसने बता दिया, लेकिन थ्री प्लस फाइव क्या होता है वो यहाँ पे नहीं बता सकता। तो ये क्या होता है, इरिवर्सिबिलिटी, यानी कि एपल्टावी का कॉन्सेप्ट होता है। ठीक है, अभी देख लेते हैं नेक्स्ट टू स्टेज को। थर्ड जो आपकी स्टेज है वो है आपकी कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज, जिसको हम मूर्त संक्रियात्मक अवस्था भी इसको बोलते हैं। इसमें क्या होता है, आपकी इंडक्टिव थिंकिंग जो है बच्चे में स्टार्ट हो जाती है। इंडक्टिव और डिडक्टिव आप आगे बढ़ेंगे, ठीक है, ये दो टॉपिक है इंपॉर्टेंट है। इंडक्टिव थिंकिंग का मतलब होता है आगमनात्मक चिंतन, यानी कि आपको अगर बच्चे को कुछ भी समझाना है तो आपको पहले एग्जाम्पल के थ्रू उसको समझाना पड़ेगा, है ना। बच्चे को क्या देना पड़ेगा, एग्जाम्पल देना पड़ेगा, सीधा नियमों से नहीं समझाना है बच्चे को। इसमें जो है बच्चा बिगिन टू थिंक लॉजिकली, इससे पहले जो स्टेज थी उसमें बच्चे का जो लॉजिक था वो नहीं अपीयर हुआ था, नहीं डेवलप हुआ था, लेकिन इसमें जो बच्चा है वो लॉजिकली थिंक करना शुरू कर देता है। conservation का जो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे बच्चे में आ जाता है। इससे पहले वाले में जो conservation का कॉन्सेप्ट था उसमें कमी थी, उसमें नहीं डेवलप हुआ था। conservation का मतलब होता है कि अगर मान लो यहाँ पे मैं कोई दो गिलास ले रही हूँ, ठीक है, एक ये गिलास है और एक ये गिलास है, ये मान इसमें मान लो सेम जो क्वांटिटी है, सेम वॉल्यूम में पानी है, ठीक है, ये इतना भरा हुआ है और ये जो है इतना भरा हुआ, पानी जो है दोनों में क्या है, सेम है। तो जिस बच्चे में जो है conservation का कॉन्सेप्ट आ जाता है तो वो क्या कहेगा कि नहीं, पानी जो है दोनों में सेम है। लेकिन जिस बच्चे में conservation का कॉन्सेप्ट जो है डेवलप नहीं हुआ है तो वो क्या कहेगा कि इसमें जो है ज़्यादा पानी है क्योंकि इसका जो लेवल है वो क्या है, ऊपर है, है ना। तो conservation संरक्षण का मतलब क्या होता है, ये होता है बच्चा जो है आराम से ये समझ जाएगा कि दोनों में जो है पानी सेम है, भले ही चाहो चाहे ये क्या है पतला हो, ठीक है। ये जो कॉन्सेप्ट है ये बच्चे में यहाँ पे डेवलप हो जाता है। seriation का कॉन्सेप्ट आ जाता है, मतलब कि बच्चा जो है किसी भी चीज़ को एक क्रमबद्ध तरीके से लगाना सीख जाता है, सीरियल वाइज उसको लगाना सीख जाता है। डिक्रीज इन ईगोसेंट्रिज्म, यानी कि जो बच्चा अहम केंद्रित था पिछले वाले में प्री ऑपरेशनल स्टेज में, इसमें जो बच्चा है उसमें जो अहम केंद्रित वाला जो पार्ट है वो डिक्रीज होना शुरू हो जाता है, ठीक है। रिवर्सिबिलिटी आ जाती है। प्री ऑपरेशन स्टेज में क्या था, इरिवर्सिबिलिटी थी ना, इसमें जो बच्चा है फाइव प्लस थ्री अगर एट बताता है तो वो थ्री प्लस फाइव भी एट बताना शुरू कर कर जाता है, यानी कि उसमें जो रिवर्सिबिलिटी वाली जो कॉन्सेप्ट है उसमें डेवलप हो चुका है। नेक्स्ट है आपका फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज है, ये आपकी हाईएस्ट स्टेज है, ठीक है, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था भी इसको बोला जाता है। ये आपकी हाईएस्ट स्टेज है किसकी, cognitive development यानी कि संज्ञानात्मक विकास की ये आपकी उच्चतम जो है अवस्था है। इसमें जो है एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग बच्चे में स्टार्ट हो जाती है, बच्चा जो है अमूर्त रूप से सोचना शुरू कर देता है। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब होता है जो चीज़ें बच्चे के सामने एग्जिस्ट नहीं करती है उसके बारे में भी वो अपनी थिंकिंग को है डेवलप करना शुरू कर जाता है। डिडक्टिव थिंकिंग यहाँ पे बच्चा स्टार्ट कर कर जाता है, जैसे इंडक्टिव था ना जिसमें बच्चे को एग्जाम्पल के थ्रू समझाया जाता था, इसमें जो है बच्चा इतना मैच्योर हो चुका होता है कि आप उसको डायरेक्ट रूल से भी आराम से समझा सकते हैं, ठीक है। निगमनात्मक चिंतन इसमें बच्चे का जो है डेवलप हो जाता है। तो ये कुछ आपकी चार स्टेजेस थी। अगर आप किसी भी टीचिंग एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनता है। और मैंने आपको टू द पॉइंट यहाँ पे लिखा है, आपको इतना डीप में नहीं जाना है, जो कुछ भी था मैंने सब कुछ यहाँ पे लिख दिया है, तो आपको बस यही चीज़ें ध्यान रखनी है। अब इनकी जो है क्रिटिसिज्म भी हुआ था, इनकी जो है आलोचना भी हुई थी। अब देखो आलोचना क्यों हुई थी, तो सबसे बड़ी जो हुई थी एक्सपेरिमेंट इन्होंने किया था अपने खुद के तीन बच्चों के ऊपर, ठीक है। तो इनको क्रिटिसाइज किया गया कि आपने खुद के तीन बच्चों पर जो है एक्सपेरिमेंट कर लिया है, लेकिन जो अदर बच्चे हैं उनका क्या है ना। और इन्होंने जो है सोसाइटी और कल्चर के बारे में भी कोई भी बात नहीं करी, इन इसके बारे में वाइगोत्स्की ने बात करी थी, तो इसलिए इनको क्रिटिसाइज किया गया कि इतना इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है डेवलपमेंट के लिए सोसाइटी और कल्चर, इसके बारे में आपने कोई भी जिक्र नहीं किया। इन्होंने एनवायरनमेंट के बारे में जिक्र किया, हेरिडिटी का जिक्र किया, लेकिन जो सोसाइटी और कल्चर है उसके बारे में कोई भी बात नहीं करी, ठीक है। तो ये आपकी थी jean piaget की थ्योरी थी। आई होप कि आपको यहाँ से समझ में आया होगा। आप कुछ previous year questions को देख लेते हैं ताकि आपके जो है कोई भी डाउट इस थ्योरी के रिगार्डिंग ना बचे। आइए अब कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं, जिसमें आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, according to Piaget a child between two to seven year is in the stage of cognitive development. भाई दो से सात साल का बच्चा जो है, पियाजे ने जो cognitive development के स्टेजेस दिए थे उनमें किस स्टेज के अंतर्गत आता है? तो ये आपका आता है प्री ऑपरेशनल स्टेज के अंदर आता है, टू टू सेवन ईयर का जो बच्चा है। सेंसरी मोटर है आपका ज़ीरो से टू ईयर का है। कंक्रीट आपकी थर्ड स्टेज है जो आपकी सात से ग्यारह वर्ष तक की है, और फॉर्मल आपकी उच्चतम जो अवस्था है वो है जिसमें आपका ग्यारह से पंद्रह साल तक का जो बच्चा होता है वो इसके अंडर आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, according to Piaget at which of the following stages does a child begin to think logically about abstract propositions. देखो इनमें ना थोड़ा सा आपने ध्यान देना है। एब्स्ट्रैक्ट प्रीपोजिशन के बारे में जो मैंने आपको अभी पढ़ाया था ना कि एब्स्ट्रैक्ट के बारे में यानी कि अमूर्त चीज़ों के बारे में जो बच्चा है वो सोचना शुरू कर देता है। कब कर देता है? फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में सोचना शुरू कर देता है। एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग जो है बच्चा स्टार्ट कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, fitting new information into existing schema is known as. भाई प्रचलित योजनाओं में नई जानकारी जोड़ने को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है assimilation. जो एग्जिस्टिंग जो नॉलेज थी उसमें एक नई नॉलेज को ऐड करना assimilation कहलाता है। accommodation होता है मॉडिफाई करना, जो नॉलेज है ना उसकी, जो हमारी प्रीवियस नॉलेज थी उसको हमने मॉडिफाई कर लिया। और इक्विलिब्रियम होता है जो assimilation और accommodation के बीच में जो बैलेंस हम लोग करते हैं उसको क्या बोलते हैं? इक्विलिब्रियम बोलते हैं।
तो इसका जो सही आंसर आएगा वो क्या आएगा, assimilation आएगा, है ना। मैंने आपको पढ़ाया था ना कि जब एक बच्चे ने जो है एक ब्लैक कलर का डॉग देख लिया है और उसके बाद जब वो एक वाइट या फिर वो ब्राउन कलर का डॉग देखता है ना, तो फिर उसको पता चल जाता है कि भाई चार पैर वाला और पूंछ वाला जो है एक ब्लैक कलर का नहीं, एक ब्राउन कलर का डॉग भी होता है। तो ये क्या था आपका, assimilation था, यानी कि आत्मसातकरण था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे। Retrieving hidden objects is evidence that infant have begun to master which of the following cognitive function. भाई कोई चीज़ है जो पहले छिपी हुई थी, छिपी हुई वस्तुओं को पुनः प्राप्त करना इस बात का प्रमाण है कि शिशुओं ने निम्नलिखित में से किसमें निपुणता हासिल कर ली है। तो मैंने आपको क्या करवाया था, ऑब्जेक्ट परमानेंस मैंने आपको बताया था ना। ऑब्जेक्ट परमानेंस किसमें था, आपकी जो sensorimotorstage थी उसमें था ना, कि बच्चा जो है उसके सामने अगर कोई चीज़ है तो भी तभी वो उसको आइडेंटिफाई करवा कर, कर पाता है, और जैसे ही आप उसके सामने से उस चीज़ को हटा लेंगे तो उसको वो जो है उसको भूल जाता है। ठीक है, तो ऑब्जेक्ट परमानेंस यहाँ पे क्या आएगा, इसका सही आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, building schema through direct interaction with environment is known as. वातावरण के साथ प्रत्यक्ष अंतःक्रिया के द्वारा स्कीम का निर्माण होता है। देखो मैंने आपको adaptation कराया था ना, adaptation कराया था, अनुकूलन, जिसमें हम क्या जो सिचुएशन के अकॉर्डिंग खुद को ढाल रहे थे ना, एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग हम क्या कर रहे थे, खुद को ढाल रहे थे ना, तो वो क्या था, अडप्ट अडप्ट तो वो क्या था, adaptation था। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to Piaget children thinking differ in. अब देखो मैंने आपको बताया था ना कि जो बच्चों की सोच होती है वो अडल्ट के मुकाबले क्या होती है, अलग होती है, है ना। किस में अलग होती है, तो देखो काइंड और अमाउंट में अलग होती है, differ in kind than from adults than in amount. ठीक है, यहाँ पर जो है साइज का कुछ भी नहीं है ना, साइज तो क्या सबका सेम ही होता है ना, तो साइज वाले तो बिल्कुल ही गलत हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, काइंड में अलग होता है, अमाउंट में नहीं होता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। According to Piaget theory which one out of the following will not influence one's cognitive development. भाई पियाजे के अकॉर्डिंग इनमें से कौन सा है जो संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करता है, नहीं है ना, नहीं पूछा है। तो लैंग्वेज करता है, मैचुरेशन भी करता है और एक्टिविटी भी करता है। जो नहीं करता वो क्या है, सोशल एक्सपीरियंस एक्सपीरियंसेस। ठीक है, सामाजिक जो अनुभव है वो नहीं करते हैं। सोशल सोसाइटी के बारे में, सोशल एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस के बारे में इन्होंने कोई भी बात नहीं करी, इसके बारे में किसने, वाइगोत्स्की ने बात करी थी। ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चंस मैंने आपको करवाया। I hope कि आपको अब टॉपिक जो है एकदम से क्लियर हुआ होगा। अभी इतना ही है आज की वीडियो में। नेक्स्ट टाइम मैं आपको फिर से मिलती हूँ एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप इसको, अगर आपको ये पसंद आया है तो आप इसको ज़रूर लाइक करें, चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि नीडी लोगों तक ये पहुंच सके और उनकी हेल्प हो सके। आज के लिए इतना ही है। Thank you, thanks for watching me.